हेलो फ्रेंड्स वेल्कम बैक टू होम एजुकेशन और क्रियेटिविटी आज एक और डिया वीडियो में लेकर आई हूं आपके लिए तो मैं एक अपनी बालकनी के लिए खुबसूरत सा वाल हैंगिंग प्लैंटर बनाने वाली हूं यहां पे इसके लिए मैंने चार छोटे पॉट्स लिए हैं जो इजीली मिल जाते हैं पांच-दस रुपे में परपीज पड़ता है यह तो इस तरह के चार मैंने लिए हैं और इन चारों को अलग-अलग कलर में अट्रैक्टिव कलर में मैंने पेंट कर लिया है तो एक को मैंने किया है रेड एक येलो एक ग्रीन ए बना के इनको तयार कर लोंगी सबसे पहले मैंने लिया है यलो वाला पॉट जिस पर मैं ब्ल्यू कलर से इस तरह से पैटन बना रही हूं कर दो दो कर दो उपन तरह से पाट झारे से कंपनो कर तो कर दो दो आ 시 कि इनको दोसे कि आ तनको वाला कर दो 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 अंधुर्णर अगर चिया पाटा जागे थारीफ, अपाने हो थारीफ, तुर्णा बाटा, आपने धूड़ान के ङरूपे का बाटा, आपने पाटा जागे तो ने बाटा है। तो फ्रेंड्स इस तरह से मैंने अपने चारों पॉट्स पे अलग अलग पैटन्स बना लिए और जब यह पैटन्स पेंट होकर और राई होकर रेडी हैं तो आप मैं लूँगी एक की रिंग आप यहां पे चाहो तो कोई भी इस तरह की रिंग यूज कर सकते हो क्योंकि इसक ऄपल यारों लपेट के इसको हम अच्छे से नौट टाइ कर देंगे ताकि यह मजबूती से टाई हो जाए इस तरह से मैंने सारे चारों के चारों पॉट्स टाइी कर लिए और जब यान कट करें तो यह ध्यान दें कि एक अर्ग साइज का हमें कट नहीं करना राचा पट करना यहां पर चोनी के चार बड़ी कॉंछ को देखिए युड़ी के जंड पूम हैं नमें पर दोपनीखता चार होनी पालग पेधा खता रहा है तो ये मैंने इन में इस तरह से लगा के इनको हैंक कर दिया अगर आप चाहो तो यहां पर natural succulents भी लगा सकते हो तो यह देखिए कितना सुन्दर लग रहा है तो हो फ्रेंड्स आपको ये idea पसंद आया हो अगर पसंद आया है तो मेरे चैनल को like, share, subscribe जरूर करें और bell icon पे क्ल प्रिफिकेशिंस मिलती रहे थैंक यू फर वाचिंग को misin प्रिफेशिंस मिलती रहे थैंक को का ओा झास को